अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel. उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में मैं ब्राउन ऑरेंज टाइप का मेकअप करने लगी हूँ, स्मोकी मेकअप। और सबसे पहले मैंने कॉन्टैक्ट लेंसेज लगा ली हैं और जो कॉन्टैक्ट लेंस मैंने लगाए हैं इनका शेड है ice brown from Magic Colours. और बेस मैंने लगाई है शेफर की और उसको मैंने ग्लैमरस फेस के फेस पाउडर के साथ सेट किया है आइवरी शेड में। और सबसे पहले मैं क्रीज लाइन बनाऊंगी ऑरेंज शेड के साथ। थोड़ा थोड़ा लगा के हमने बिल्ड करते जाना है कलर को ताकि हमें जो है मेकअप में ज़्यादा प्रॉब्लम ना बने। अब यहाँ पे मैंने टेप लगा लिया ताकि मेरी जो आउटर आइज़ की साइड है वो थोड़ी प्रोमिनेंट और डिफाइन लगे। और ऑरेंज शेड लगा के मैंने ब्राउन शेड लगाया है बिल्कुल उसके नीचे नीचे। हमने ज़्यादा एरिया कवर नहीं करना शेड्स के साथ, हमने बिल्कुल थोड़ा थोड़ा एरिया कवर करना है। स्टेप बाय स्टेप शेड्स लगाने हैं। जैसे कि आगे समर है तो समर में आपको पता है ऑरेंज कलर बहुत ही फ्रेश और ख़ूबसूरत लगता है, आंखों को भी बड़ी ठंडक महसूस होती है ऑरेंज कलर से। और ये जो मैं कर रही हूँ मेकअप बहुत ही फ्रेश सा ऑरेंज कलर है ये। अच्छी तरह से जो आउटर भी आउटर कॉर्नर है वहाँ पे हमने शेड्स को अच्छे से ब्लेंड करना है। और ऊपर की तरफ जितना हम शेड्स को ब्लेंड करेंगे उतना ही हमारे आइज़ की लिफ्टेड लुक आएगी और हमारे आइज़ लंबी लंबी लगेंगी और बड़ी भी। और लैशेज़ को अभी मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ कि मैं कितनी देर पहले लैशेज़ को ग्लू लगा के रखूँगी <clears throat> क्योंकि अभी मौसम थोड़ा ठंडा है तो इस वजह से लैशेज़ जो है वो जल्दी ड्राई नहीं हो रही इन दिनों में, तो इस वजह से मैंने लैशेज़ को लगा के ग्लू तो रखी है। और अब मैं यहाँ पे इंटरफेरेंस शेड लगा रही हूँ, बहुत प्यारा कलर है ये, थोड़ा सा पीची सा पिंक भी टोन इसमें आ रही है, ऑरेंज भी आ रही है। और टीयर डक्ट को मैंने गोल्ड लाइट से गोल्डन शेड के साथ हाईलाइट किया है। ब्राउ बोन को भी मैंने हाईलाइट किया है उसी शेड से, लाइट से गोल्डन शेड से। थोड़ा सा फैल जाए तो उसकी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि हमने बाद में ब्लेंड कर देना होता है शेड्स को उसके ऊपर, तो फिर वो जो हाईलाइटेड एरिया सिर्फ वही हाईलाइट रहता है, बाकी ख़त्म हो जाता है। अब मैं जहाँ पे मैंने नीचे पीच कलर का इंटरफेरेंस शेड लगाया उसके ऊपर मैं ग्लू लगा रही हूँ एस टी की, उसको थोड़ा सा ड्राई करूँगी। <clears throat> एक दो मिनट दस सेकंड के बाद मैं इसके ऊपर उसी पीच कलर की मैं ग्लिटर्स लगा रही हूँ, प्रेस्ड ग्लिटर्स हैं ये।
अब आउटर कॉर्नर पे मैं ब्लैक कलर लगा रही हूँ। ऊपर की तरफ हमने ब्लेंड करते जाना है शेड को, अंदर की तरफ भी थोड़ा थोड़ा लेके आना है और ऊपर की तरफ लेके जाना है। जैसे विंग, हम स्मज्ड विंग बनाते हैं ना, उस तरह से हमने लुक क्रिएट करनी है। ये <clears throat> lower lash line की तरफ भी लेके जाना है इसको और ऊपर की तरफ भी, और आइज़ के इनवर्ड भी थोड़ा थोड़ा लेके जाना है ताकि हमारा ऐसे <clears throat> blended सा विंग्ड आईलाइनर लगे। <clears throat> As you can see कितनी अच्छी सी फिनिशिंग आई है इसकी टेप लगाने की हेल्प से। तो <clears throat> अगर थोड़ा बहुत हमसे ख़राब भी हो जाए तो हम फिर कंसीलर के साथ यहाँ से सेट कर सकते हैं, लेकिन हमें एक अच्छी गाइडलाइन मिल जाती है इस तरह से। अब मैं थोड़ा सा ब्लू कलर लेके तो ब्लैक को थोड़ा सा कट ऑफ करने के लिए इसमें ब्लू ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मुझे ज़्यादा ब्लैक शेड यहाँ पे नहीं चाहिए, इसलिए मैंने थोड़ा इसमें ब्लू ऐड किया है। और इसको इनवर्ड मैं ड्रैग कर रही हूँ ताकि जो <clears throat> बीच में कंटूरिंग वाला शेड है वो थोड़ा सा इन्हेंस हो जाए। मैं ब्राउज़ को फिल कर रही हूँ <clears throat> brown pencil के साथ। <clears throat> आप चाहें तो ब्राउज़ को पहले भी फिल कर सकते हैं, जैसे आप कंफर्टेबल हो। मैं वैसे मोस्टली पहले ही फिल कर लेती हूँ, लेकिन आज पहले मुझे करने याद नहीं रही, इसलिए मैंने बाद में फ़िल की है। पहले फ़िल करने का ये फ़ायदा होता है कि अगर हमारे जो लैशेज़ हैं इनमें कोई <clears throat> fill करने में थोड़ा शेड आगे पीछे हो जाए तो हम फिर कंसीलर से सेट कर लेते हैं। तो अगर हमने पहले मेकअप किया हो तो फिर हम कंसीलर से उसको सेट नहीं कर सकते, अगर आप प्रोफेशनल नहीं हैं तो। अगर आप प्रोफेशनल हैं फिर तो आप थोड़ा बहुत कर ही सकते हैं इसको फिल। आईलाइनर मैं <clears throat> Emily का यूज़ कर रही हूँ। लोअर लैश लाइन पे मैं कॉपर कलर लगा रही हूँ। <clears throat> अच्छे से शेड को ब्लेंड करूँगी मैं। अब यहाँ पे मैंने आपको मैं ये दिखा रही हूँ कि मैंने जेल लाइनर लिया है, उसमें ग्रीन कलर डाल के तो मैंने कलरफुल जेल लाइनर बनाया है और इसको मैं आइज़ में लगा रही हूँ। आप कोई भी शेड लेके उसको जेल में ऐड करके अपना कलरफुल जेल लाइनर बना सकते हैं घर पे ही। और ये जो जेल लाइनर होता है इस तरह से बहुत लॉन्ग लास्टिंग भी होता है। <clears throat> अगर हम सिंगल जेल लाइनर आंख में लगाएं तो वो वॉश ऑफ भी हो जाता है अक्सर तो, लेकिन जो <clears throat> इस तरह से हम जेल लाइनर बनाते हैं, उस वो ज़्यादा जल्दी वॉश आउट नहीं होता। और I hope कि आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक।